हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स में। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, आज मैं बात करूंगा एक ऐसे म्यूचुअल फंड के बारे में जो हर साल आपको 20% की रिटर्न दे रहा है लास्ट सात सालों से, और साथ में ही लास्ट वन ईयर में इस म्यूचुअल फंड ने आपको 65% पर एनम की रिटर्न दी है। जी हाँ दोस्तों, जिस म्यूचुअल फंड के बारे में बात कर रहा हूँ, आप बोल सकते हो कि ये बेस्ट इन द बिजनेस है, राइट। और ये आपके वॉरेन बफेट साहब जी के जो value investing की जो प्रिंसिपल है उनको फॉलो करते हैं। तो म्यूचुअल फंड का नाम आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा। वैसे तो शॉर्ट फॉर्म में इसको बोला जाता है P P F A S mutual fund, और इनका पूरा नाम है म्यूचुअल फंड का parag parikh mutual fund, right. और दोस्तों बोल सकते हो कि एक फ्लेक्सी कैप ये म्यूचुअल फंड है, मतलब ये स्मॉल कैप, लार्ज कैप और मिड कैप सभी जगह इन्वेस्टमेंट करती है। साथ में हमारी इंडिया मार्केट में तो करती ही करती है, साथ में आपकी यूएस मार्केट में भी ये इन्वेस्टमेंट करती है। तो देख लेते हैं best mutual fund buy now की फुल डिटेल्स की आपको क्या इस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो लेके चलता हूँ आपको डिटेल्स की तरफ। दोस्तों डिटेल्स शेयर करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना, और साथ में ही आपका जो भी सुझाव होगा नीचे कमेंट करके आप हमें साझा कर सकते हो। और साथ में दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना ना भूलना, और साथ में शेयर कर देना फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम में, ताकि दूसरे व्यक्तियों की हेल्प हो सके। तो दोस्तों Parag Parikh long term equity fund के बारे में आपके साथ थोड़ी डिटेल शेयर कर देता हूँ। ये जो फंड था आपका 28 मई 2013 को लॉन्च हुआ था और जब से लॉन्च किया गया है 20% पर एनम के हिसाब से आपको ये रिटर्न दिखा रहा है। और दोस्तों इसकी रिटर्न इतनी हाई क्यों है उसके कुछ रीजंस हैं, मैंने नीचे लिखे हुए हैं। दोस्तों जैसे जैसे मैंने आपको बतलाया था, ये वॉरेन बफेट साहब के प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं value investing को, तो इसी वजह से इनकी जो रिटर्न है इतनी हाई होती है। और दोस्तों इस फंड की जो दूसरी सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि ये domestic equity holding इनकी 65% के आसपास, और साथ में ये foreign equity holding भी है इनकी 30% के आसपास। मतलब ये अपना पैसा डाइवर्सिफाई करते हैं इंडियन स्टॉक मार्केट में और आपकी यूएस स्टॉक मार्केट में। और दोस्तों जो तीसरा सबसे अच्छा रीजन है इसकी इतनी अच्छी रिटर्न आने का, वो है good investment decision at reasonable price. जी हाँ दोस्तों, रीजनेबल प्राइस का मतलब है कि ये वेट करते हैं अपॉर्चुनिटी का, राइट। एक अच्छे वैल्यूएशन में आने का वेट करते हैं किसी भी स्टॉक का या मार्केट के करेक्शन का ये वेट करते हैं, और ये हमेशा कैश में बैठे रहते हैं और वेट करते हैं अपॉर्चुनिटी का। जैसे ही मार्केट करेक्ट होती है, जैसे आपको पता है कोविड के समय मार्केट करेक्ट हुई थी, गिरी थी, तो इन्होंने बहुत अच्छा पैसा इन्फ्यूज़ किया था, तभी उसी रीजन से इनको लास्ट ईयर 61% पर एनम के हिसाब से रिटर्न आ रही है। ये कुछ रीजन्स थे जिस वजह से मुझे लगता है इनकी रिटर्न इतनी हाई आ रही है लास्ट सेवन ईयर से, राइट।
और देख लेते हैं कि Parag Parikh long term equity fund में और क्या-क्या अच्छा है और क्या-क्या बुरा है। दोस्तों अब बात करते हैं Parag Parikh flexi cap long term fund के टॉप होल्डिंग के बारे में। दोस्तों जैसे मैंने आपको बतलाया पहले ही, ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट और आपका डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट दोनों में ही इन्वेस्टमेंट करती है। आपको दिख सकता है स्क्रीन में सबसे ज़्यादा जो होल्डिंग है इनकी एप्पल स्टॉक में है और आईटीसी में भी इनकी 8% के आसपास की होल्डिंग नज़र आती है और साथ में माइक्रोसॉफ्ट में भी इनकी 7.9% के आसपास की होल्डिंग है। और साथ में दोस्तों आप देख सकते हो अमेजॉन में भी इनका इन्वेस्टमेंट है ऑलमोस्ट 5.9% के आसपास। और इंडियन कंपनीज भी, ऐसी बात नहीं कि इन्होंने इंडियन कंपनी में पैसा नहीं लगाया है, बहुत सारी इनके पास इंडियन कंपनीज भी है। हीरो मोटोकॉर्प इन्होंने बाई किया हुआ है, 4.5% के आसपास इनकी होल्डिंग है। और दोस्तों आप देख सकते हो फेसबुक पे भी इन्होंने पैसा लगाया हुआ है। दोस्तों इसलिए मैं कहता हूँ कि आपको अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करना चाहिए, जैसे इन Parag Parikh flexi cap fund ने किया है। इन्होंने इंडियन मार्केट में भी पैसा लगाया है और आपकी यूएस मार्केट में भी पैसा लगाया है। और दोस्तों एक बात आपने नोटिस की होगी कि इनकी जो लास्ट 7 ईयर की जो रिटर्न है वो ऑलमोस्ट 20% पर एनम बैठती है। और आपको ध्यान देना चाहिए जो हमारे वॉरेन बफेट साहब है उनकी जो एनुअल सी ए जी आर निकल के आता है वो भी 20% के आसपास निकल के आता है लास्ट 25 सालों का। तो कहने का मतलब है दोस्तों, मुझे लगता है पर्सनली अगर ये थोड़ा और अच्छा काम करती है तो डेफिनेटली कुछ अगले सालों में या नेक्स्ट 10 से 15 सालों में ये उनकी रिटर्न को बीट कर सकते हैं, राइट। अब लेके चलते आगे कि Parag Parikh flexi cap fund में स्कीम में क्या-क्या अच्छी बातें हैं और क्या-क्या बुरी बातें हैं, तो एक बार देख लेते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ फंड की डिटेल्स खोल रखी है और दोस्तों बताना चाहूँगा कि वैल्यू रिसर्च की रेटिंग के हिसाब से 5 आउट ऑफ 5 स्टार इन्होंने दिए हैं। अगर बात करते हैं दोस्तों एक्सपेंस रेशो की, तो दोस्तों Parag Parikh flexi cap fund का जो एक्सपेंस रेशो थोड़ा हाई है, 0.98% के आसपास आता है, जो अगर 0.050 होता तो डेफिनेटली एक अच्छा एक्सपेंस रेशियो होता है, थोड़ा सा हाई है इसका एक्सपेंस रेशियो। आपको पता है जो उसका फंड साइज है वो सात हज़ार चार सौ बावन करोड़ के आसपास का है और जैसे आपको पता है कि ये अपना पैसा 3 सालों के अंदर डबल किया है। और आप देख सकते हो ये निफ्टी 500 में इन्वेस्टमेंट करती है और 7 सालों से ये अपने बिजनेस को कर रही है इन म्यूचुअल फंड के फील्ड में, ठीक है। और एग्जिट लोड लोड आपका 2% के आसपास है और अगर आप इसको 3 सालों के, के बाद निकालते हो तो आपको कोई एग्जिट लोड नहीं देना होता है इस फंड के हिसाब से, ठीक है। अगर बात करते हैं मिनिमम इन्वेस्टमेंट, तो दोस्तों आप देख सकते हो कि 1000 रुपये से आप इसमें लमसम और स्टार्ट कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा फंड है कि 1000 रुपये से इसमें आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। और देख लेते हैं कि इस फंड में Parag Parikh flexi cap fund में और क्या बढ़िया है। देख लेते हैं कि इसने लास्ट सेवन ईयर्स में कैसा परफॉर्म किया है, ठीक है। तो आपको स्क्रीन में दिख सकता है, इसका पूरा चार्ट मैंने खोला हुआ है, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखो कि एक साल का, जैसे मैंने आपको बताया, 64% की एब्सोल्यूट रिटर्न है और अगर एनुअलाइज रिटर्न हम निकालते हैं तो 63 और 64% ही आती है। टू ईयर की 24% है और थ्री ईयर की 18% है। और आप देख सकते हो दोस्तों स्क्रीन में लास्ट पाँच पाँच सालों की दोस्तों 20% के आसपास निकल के आती है लास्ट पाँच सालों की। और जब से ये म्यूचुअल फंड लॉन्च हुआ है तब से ऑलमोस्ट 20% की निकल के आती है और एब्सोल्यूट रिटर्न तब से 300% के आसपास है। तो दोस्तों डेफिनेटली यार पैसा इसमें लगाया जा सकता है। इससे best mutual fund मुझे नहीं लगता कि भाई कोई देखने को मिल सकता है। स्टॉक मार्केट में अगर आप ट्रेडिंग करते हो या इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपकी जो सालाना रिटर्न होती है ये उससे भी अच्छी रिटर्न आपको बना के दे रहा है और without any tension, right. Trading अगर आप करते हो तो आपको पता है उसमें कितना रिस्क इन्वॉल्व होता है, कितनी टेंशन होती है। अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो उसमें भी आपको पता है कि आपको कितने स्टॉक सिलेक्शन करने पड़ते हैं तब जाके आपको दस परसेंट पाँच परसेंट सालाना रिटर्न मिलती है। लेकिन दोस्तों ये जो म्यूचुअल फंड है ये आपको कोई भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, मात्र आपको एक सिप स्टार्ट करनी है हज़ार रुपये की या दो हज़ार रुपये की और आपको आसानी से हर साल ट्वेंटी परसेंट पर एनम की रिटर्न आ रही है। कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, फ्री का पैसा है भाई। डेफिनेटली इस म्यूचुअल फंड में आप थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, मेरे हिसाब से ये अच्छा म्यूचुअल फंड है। तो आप देख सकते हो अगर सिर्फ रिटर्न्स की मैं बात करता हूँ तो अगर आपने एक साल पहले इसमें अपने एक हज़ार रुपये की सिप स्टार्ट की होती तो आपका जो लेटेस्ट वैल्यू होती है पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास होती। अगर दो साल में की होती तो आप, आपका भी तैंतीस हज़ार रुपये होता। और अगर तीन साल की मैं बात करता हूँ तो तिरपन हज़ार की करंट वैल्यू होती। और अगर पाँच साल की मैं बात करता हूँ तो वो एक लाख रुपये आपका बन चुका होता। अगर मैं बात करता हूँ कि अगर आपने ये सिर्फ सात सालों से जब से ये फंड आया है तब से इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट की होती तो आप देख सकते हो आपका एक लाख रुपए आज की डेट में साढ़े तीन लाख रुपए होता अगर आपने लमसम इन्वेस्टमेंट की होती। और अगर और आपने अगर मंथली सिप लगाई होती इस म्यूचुअल फंड में दो हज़ार तेरह के आसपास तो डेफिनेटली वो पैसा आपका आज पंद्रह लाख से भी ज़्यादा बनता, राइट। तो दोस्तों इसलिए कहा जाता है कि भैया म्यूचुअल फंड में आपको थोड़ा पेशेंस देना होता है, टाइमिंग देनी होती है। अगर आप म्यूचुअल फंड में आप टाइमिंग दोगे तो भैया उस पर कंपाउंडिंग इम्पैक्ट पड़ के वो पैसा दस गुना बीस गुना सौ गुना भी हो जाता है। तो दोस्तों आप बोल सकते हो कि जब आप कुछ कर नहीं रहे होते हैं, आपका पैसा जो आपके बैंक में पड़ा रहता है और आप जब सो रहे होते हो तो तब भी आप पैसा कमा रहे होते हो। ये सब चीज़ें कैसी होती है, एक अच्छी इन्वेस्टमेंट प्लानिंग से। तो भाई अगर आप ऐसा कोई म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हो जो आपको एक अच्छी रिटर्न दे सकता है लास्ट सात सालों से, तो डेफिनेटली भाई इसमें आप पैसा लगा के भूल सकते हो, बेट लगा के भूल सकते हो। और एक बात ध्यान रख लेना, पास की रिटर्न कभी गारंटी नहीं देता है कि फ्यूचर में अच्छा काम करेगा। लेकिन दोस्तों अगर पास ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा होगा तो तभी तो हम फ्यूचर में उसमें प्लानिंग करेंगे इन्वेस्टमेंट करने की, राइट। तो भाई डेफिनेटली आप कोई भी चिंता का विषय नहीं है, इस पर आप म्यूचुअल फंड में आप पैसा लगा के भूल सकते हो, ठीक है। अगर आपको सिप लगानी है आप उसमें भी कर सकते हो, आप अगर लमसम लगाना चाहते हो आप उसमें भी कर सकते हो। दोस्तों बोल देना चाहता हूँ, मुझे किसी ने पैसा नहीं दिया इस वीडियो को बनाने के लिए, मैं खुद बना रहा हूँ, ठीक है। मुझे लगा कि ये फंड काफ़ी अच्छा है इसलिए मैं बना रहा हूँ, ठीक है। अगर बात रही अभी आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए तो दोस्तों देखिए, अगर आप सिप मोड में इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप उसके लिए कभी भी आप टाइमिंग मत कीजिए, ठीक है। अगर आपको सिप करनी है तो आप उसका कभी भी टाइमिंग मत कीजिए, सिप आप कभी भी स्टार्ट कर सकते हो। मार्केट अगर 1 लाख में चल रही होगी तब भी आप सिप लगा सकते हो, राइट। अगर बात करते हैं लमसम की, तो दोस्तों लमसम के लिए आपको थोड़ा करेक्शन का वेट करना चाहिए, क्योंकि लमसम अमाउंट में आपको एक बार इन्वेस्टमेंट करनी होती है। बाकी सिप में आपका हर मंथली वो करता है तो वो एवरेज कॉस्ट आपकी काफ़ी सस्ती हो जाती है। तो भाई सिप में आप कभी भी लगा सकती हो। बाकी बात रही आपके लमसम में, तो लमसम के लिए आप वेट कर सकते हो मार्केट का थोड़ा करेक्ट होने का। तो भाई मेरे हिसाब से जो मैंने आपको फंड बताया है, आपको फंड बताया है तो भाई जो मैंने आपको Parag Parikh Mutual Fund बताया है, Flexi Cap Fund, डेफिनेटली इसमें पैसा लगाया जा सकता है। लॉन्ग टर्म इक्विटी फंड है, शॉर्ट फॉर्म में इसको PPFAS fund बोला जाता है। तो भाई डेफिनेटली अगर आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो बनाना चाहते हो और आपकी खुद की रिसर्च नहीं कर पाते हो तो भाई Parag Parikh long term equity fund आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा, ठीक है। ये वैल्यू प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं जो वॉरेन बफेट साहब फॉलो करते आ रहे हैं लास्ट 25 सालों से। और आपको पता है लास्ट 25 सालों से वॉरेन बफेट की रिटर्न भी ऑलमोस्ट 20% के आसपास बैठती है और इनकी भी लास्ट 7 सालों की जो रिटर्न है वो, वो भी 20% पर एनम है। तो भाई डेफिनेटली इस म्यूचुअल फंड में आपको हज़ार रुपये की सिप तो लगा देनी चाहिए अभी के अभी। मैं खुद मैं खुद अब इसमें इन्वेस्टमेंट करने वाला हूँ सिप मोड में। अब देखते हैं कि मैं कैसे करूँगा। वैसे मैं डायरेक्ट ही करूँगा, मैं किसी रेगुलर के थ्रू नहीं जाऊँगा, ठीक है। आपसे भी रिक्वेस्ट करूँगा आप इसमें डायरेक्ट ही इन्वेस्ट कीजिए। तो अगर वही वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। अगर आप चाहते हो कि म्यूचुअल फंड के रिव्यू करूँ मैं किसी म्यूचुअल फंड का, तो डेफिनेटली मुझे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर सकती हो, डेफिनेटली उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। चलिए बाय बाय।